राज तिलक की करो तैयारी, आ रहे हैं भगवाधारी। देश की राजनीति में ये नारा ताजा ताजा आया है, लेकिन सियासत में भगवा रंग पहले ही अपनी छाप छोड़ चुका है। बीजेपी का सबसे पुराना वादा राम मंदिर बनने का 2024 में पूरा होगा। उन्नीस में जब राम मंदिर आंदोलन की शुरुआत हुई, उस समय देश की सियासत में उमा भारती और साध्वी ऋतंभरा की एंट्री हुई। ऋतंभरा मंदिर आंदोलन के बाद धार्मिक कामकाज में लग गई और उमा भारती आंदोलन के बाद भगवा सियासत का सिंबल बन गई। सक्रिय राजनीति में रहते हुए उमा भारती और भगवा लगभग एक ही अंदाज में कदम ताल करते रहे। राम मंदिर आंदोलन से शुरू होकर उमा भारती की छवि कट्टर हिंदुत्व की होती चली गई। उमा भारती madhya pradesh के टीकमगढ़ के एक छोटे से गांव डूडा से हैं। पहले वो भागवत कथावाचक हुआ करती थी। छह साल की छोटी उम्र में उमा भारती भागवत कथा करती थी। उमा भारती को सारे धार्मिक ग्रंथ कंठस्थ थे। उसी दौरान राजमाता सिंधिया का स्नेह उनको मिला। उमा भारती सिंधिया राज परिवार से जुड़ी। राजमाता सिंधिया के साथ वे विदेशों तक भागवत कथा करने जाया करती थीं। सिंधिया परिवार से उनके रिश्ते के चलते उमा भारती के राजनीतिक जीवन की शुरुआत बड़ी जल्दी हुई। उमा भारती ने लोकसभा का पहला चुनाव 1986 में लड़ा और वो हार गई। फिर शुरू हुआ जीत का सिलसिला। उमा भारती 1999 में भोपाल की सांसद रहीं और अटल बिहारी वाजपेयी सरकार में कई अहम मंत्रालयों में मंत्री भी रहीं। जब राम मंदिर का आंदोलन अपने चरम पर था, तब उमा भारती ने संघ और वीएचपी के साथ मिलकर राम मंदिर आंदोलन में बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया। उस समय नारा दिया गया, रामलला हम आएंगे, मंदिर वहीं बनाएंगे। उमा भारती का यह नारा खूब चला और बाबरी मस्जिद विध्वंस के मामले में उमा भारती पर मुकदमे भी चले। राम मंदिर आंदोलन से उमा भारती के राजनीतिक जीवन को पंख लगे और यहीं से सियासी आसमान में भगवा लहराने लगा। सन 2003 में उमा भारती को स्टार प्रचारक बनाकर बीजेपी ने madhya pradesh में भेजा और madhya pradesh में तीन चौथाई बहुमत से बीजेपी की सरकार बनी। तब से लेकर अब तक बीजेपी का परचम madhya pradesh में लहरा रहा है। उमा भारती 2014 में नरेंद्र मोदी मंत्रिमंडल में कैबिनेट मंत्री रहीं। 2019 में उन्होंने चुनाव नहीं लड़ा। उमा भारती शायद देश की पहली भगवाधारी नेता हैं। उसके बाद योगी आदित्यनाथ उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री बने और राजनीति में नारा आया, राज तिलक की करो तैयारी, आ रहे हैं भगवाधारी।